तो क्या हाल है दोस्तों, कैसे हो सारे लोग? होपफुली सारे लोग ठीक हो गए। और आज हम बात करने वाले हैं demon slayer के हाशिरा ट्रेनिंग आर्क के एपिसोड नंबर टू के बारे में। तो बिना वक्त गवाए बढ़ेंगे बस सीधे इसकी वीडियो में। एपिसोड की शुरुआत में देखने को मिलती है जो लड़का होता है ये साफ सफाई कर रहा होता है, इसको एकदम से स्ट्राइक होता है कि जो तमायो है उसके पास कोई है और ये दौड़ता हुआ उसकी तरफ जा रहा होता है। जो ओबयाशी का जो ये मैसेंजर का हुआ होता है वो उसको इन्वाइट करता है और कह रहा होता है कि प्लीज तू हमारे वहाँ पे ओबायाशी मेंशन जो है वहाँ पे तू आ जा, ताकि वहाँ पे जो एक लड़की है जिसको थोड़ी बहुत फिजियोलॉजी और फार्मास्यूटिकल की नॉलेज है तो उसको नॉलेज प्रदान कर सके, और क्या तू हमारे साथ वर्क करेगी डिफीट करने में मोजान की वुत्सुजी को। और उसके बाद वो यहाँ से उड़ चलती है। फिर ये जो लड़का होता है पहुंच जाता है तमायो के पास। वो अपने दरवाजा बंद कर रही होती है और कह रही होती है यूशिरो तू परेशान मत हो। पहले यूशिरो जो होता है वो कहता है कि हम रेडी हैं, यहाँ से कभी भी मूव आउट कर सकते हैं। तो ये कहती है कि हाँ मूव आउट जरूर करेंगे, लेकिन इस बार डिफरेंट है ये। जैसे कि नेज़ुको ने सन को कॉन्कर कर लिया है तो प्लान जो है वो ऑलरेडी मोशन में है और सारी चीजें एक लार्ज वे में होने वाली है। हम अब इस घर को छोड़ेंगे, लेकिन ये आखिरी बार होगा हमारे इस घर को छोड़ना। और जितनी भी रिसर्च मैंने की है वो मैं तेरे को सब सौंपने वाली हूँ। और ये लास्ट मूव होने वाला है हमारा, और इसके बाद अब हम लोग जाने वाले हैं demon slayer कॉप्स के हेडक्वार्टर में, ओबोशियाकी मेंशन के अंदर। ओबोशियाकी जो होता है वो तांजिरो को लेटर लिख देता है जिसमें ये लिखा होता है, पहले वो इसके हालचाल पूछ रहा होता है कि तांजिरो कैसा है कैसा नहीं है, तेरे वाउंड जो है वो हील कर रहे हैं कि नहीं है। वो शेमफुल है, वो अशेम्ड है कि वो अब मूव नहीं कर पा रहा है। और वो बताता है कि जो ग्यू है वो अब ट्रेनिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। हालांकि वो खुद बात करना चाहता था उससे, लेकिन उसकी कंडीशन ऐसी नहीं है कि वो जाके उससे बात कर पाए। लेकिन ये वक्त जो है हम लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये चाहता है कि तांजिरो जो है वो जाके गियू से बात करे, क्योंकि जो गियू है उसकी आदत है वो अपने आप को निगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में ले आता है, ताकि वो दोबारा से सामने की तरफ देखे और तुम उसके साथ परसिस्टेंट रहना, कोशिश करना है कि तू उससे बात कर सके और पेशेंस के साथ बात करना उससे। और तांजिरो तैयार होता है इस चीज के लिए। अगले दिन वो अपने बैसाखियों से सहारे बाहर निकलता है और ये जो होती है वो कह रही होती है ये मत कहना कि तू हाशिरा ट्रेनिंग के लिए जा रहा है। तो ये कहता है नहीं नहीं मैं बस किसी से मिलने जा रहा हूँ, मुझे ट्रेनिंग अभी नहीं चलनी है। तो कहती है फिर तो ठीक है चीजें, लेकिन ये कहता है कि मिस आओई मैं तुमसे कुछ पूछ सकता हूँ क्या? तो कहती है बिल्कुल बताओ। तो ये उसको बैठाता है और कह रहा होता है कि अगर कोई इंसान हमेशा से ही अकेला रहा है तो हम उसे कैसे समझा सकते हैं कि वो अकेला नहीं है, उसके साथ सारे लोग हैं। तो आयु जो होती है वो कह रही होती है कि इसका एग्जैक्टली आंसर मेरे पास भी नहीं है, तो किसी को चेयर करना चाहता है, है ना तांजिरो? अगर मैं होती तो मैं छोड़ देती उस इंसान को ऐसे ही एज it is. तो तांजिरो जो होता है वो अब यहाँ से लीव करने वाला होता है। तो कह रही होती है अगर तेरे पास एक मिनट है तो तुम मैं तेरे लिए कुछ लाती हूँ। तांजिरो सोच रहा होता है सिचुएशन जो है बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है। फिर ये खाना पैक करती है, कुछ राइस बॉल्स लाती है इसके लिए और कह रही होती है तुम दोनों के लिए राइस बॉल्स हैं ताकि पेट भरा रहेगा तो दिमाग भी अच्छे से चलेगा और सारी चीजें अच्छी भी रहेंगी। तो अब ये तांजिरो जो होता है यहाँ से मूव करने वाला होता है, धीरे धीरे जाता है, गियू के दरवाजे पे जाता है, आवाज दे रहा होता है, बुला रहा होता है। गियू को लग रहा होता है कि ये शायद खाली इसको ऐसी आवाजें आ रही है। फिर ये अपना इंट्रोडक्शन भी देता है कि मैं तांजिरो कामाडो हूँ, कोई अंदर है, मैं अंदर आ रहा हूँ। तो इसको लगता है गियू को कि वो बोल रहा है कि मैं यहाँ से जा रहा हूँ, लेकिन तांजिरो जो होता है दरवाजा खोल के अंदर आ जाता है और गियू देख के उसे शॉक होता है और वो इससे चिपक के बिल्कुल बैठ जाता है। और गियू को लगता है ये बहुत ही ज्यादा करीब है। तांजिरो जो होता है वो कह रहा होता है कि सात दिन के अंदर मेरी जो बॉडी है वो दोबारा से हील हो जाएगी और मैं क्लियर हो जाऊंगा सारी एक्टिविटी करने के लिए, तो क्या आप प्लीज मेरे को ट्रेन कर सकते हो। गियू जो होता है साफ मना कर देता है। तो ये कहता है क्यों, क्या आप गुस्सा हो, क्या आप नाराज हो, कोई बात है, इस तरह की चीजें। गियू जो होता है वो कहता है कि तुझे वाटर हाशिरा बनना था तो तूने मास्टरी क्यों नहीं करी इसके अंदर। जिसके बाद तांजिरो जो होता है वो कहता है मिस्टर ओरोकोदाकी जो थे उनसे मैंने इसके बारे में बात करी थी, जो स्टाइल जो था वो चेंज करने की बात मैं कर रहा था उनसे, और कोई नई ब्रीदिंग टेक्निक जो है वो बिल्कुल भी अनकॉमन नहीं है लेना, जैसे कि वाटर ब्रीदिंग मूव जो है वो पर्टिकुलरली उस लाइन में है और फंडामेंटल्स के साथ मैच करते हैं। गियू जो होता है कहता है मैं इन सब चीजों के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, अभी कोई भी वाटर हाशिरा प्रेजेंट ही नहीं है, तुझे वाटर हाशिरा बनना होगा। तांजिरो जो होता है वो कहता है वाटर हाशिरा नहीं है ये, आप क्या बात कर रहे हो मिस्टर गियू, आप हो ना, आप हो मस्ट हमारे वाटर हाशिरा। तो ये कहता है मैं वाटर हाशिरा नहीं हूँ। और फिर गियू खड़ा होता है और कहता है अब तू यहाँ से निकल ले और भाग ले यहाँ से। और तांजिरो वो चीजें समझ में नहीं आती है, उसमें ये लगता है, फिर उसका याद आता है कि लेटर में लिखा रहता है कि अपने एफर्ट्स के साथ परसिस्टेंट रहना। तांजिरो फिर कहीं जाता नहीं है, बैठा रहता है, बार बार आता है, इसको बुलाता है, चिल्लाता रहता है दरवाजे पे, खाना दरवाजे पे ही रख देता है ताकि वो खा ले। और गियू जो होता है अपनी ट्रेनिंग से वापस आता है, अंदर देखता है तांजिरो अभी भी वही सो रहा होता है। गियू के हाथ में होता है वही पैकेट जिसमें खाना रखा होता है और वो खाना खा चुका होता है, लेकिन गियू वहीं से वापस मुड़ जाता है। तांजिरो अब इसके पीछे पीछे घूम रहा होता है, पूछ रहा होता है आखिर प्रॉब्लम क्या है, क्या दिक्कत है, आजकल डीमंस जो है बहुत कम दिख रहे हैं, क्या बात है, इस तरह की चीजें वो बोलता रहता है, इसके आगे पीछे घूम रहा होता है, इससे ट्रेनिंग करने के लिए बार बार परसिस्टेंट रहता है और कहीं भी नहीं छोड़ता है। वो सो रहा होता है तब जाके चिल्लाता है, वो जगह होता है तब उसे परेशान करता है, वो ट्रेनिंग कर रहा होता है तो उसके सामने खड़ा होता है, वो नहा रहा होता है तब भी झाँक के आवाज दे रहा होता है। जिस कंडीशन में गियू रहता है उस कंडीशन में तांजिरो उसके आगे पीछे घूम रहा होता है और गियू सोच रहा होता है क्या ये रेस्ट ऑफ मेरी लाइफ हमेशा ऐसी ही रहेगी चीजें, अगर मैं इससे बात कर लूंगा, इसको समझा दूंगा तो क्या ये मेरे को आगे पीछे घूमना बंद कर देगा। उसके बाद जो यू होता है वो कह रहा होता है कि मैंने कभी फाइनल टेस्ट पास ही नहीं किया था। तांजिरो जो होता है वो कहता है मतलब वो जो ट्रायल जो होता है माउंटेन्स में विस्टेरिया फ्लावर के लिए, यू कहता है हाँ बिल्कुल, उस साल जिस तरह मेरी फैमिली जो थी डीमंस के द्वारा मार दी गई थी, उसी तरह एक लड़का और था जिसकी फैमिली भी डीमंस के द्वारा मार दी गई, उस लड़के का नाम था साबितो और मैंने उसी के साथ उस सिलेक्शन एग्जाम में पार्टिसिपेट किया था। और साबितो को पहचान रहा होता है तांजिरो भी, क्योंकि उसके भूत ने ही इसको ट्रेन किया होता है। ये दोनों गियू और साबितो जो थे वो सेम एज के थे और दोनों फ्रेंड्स बन चुके थे। और साबितो का सेंस ऑफ जस्टिस जो था वो बहुत स्ट्रांग था, वो एक काइंड हार्टेड था और बहुत ही मेहनती लड़का था। फिर जब फाइनल टेस्ट की बारी आती है तो सारे के सारे जो माउंटेन पे डीमंस रहते हैं अकेले ही साबितो सबको मार देता है। गियू जो होता है पहले ही डीमंस के द्वारा चोटिल हो जाता है, इसकी हालत बहुत खराब होती है, इसकी एक आंख में चोट लग गई होती है। डीमन इसे ऑलमोस्ट मारने ही वाला होता है, लेकिन उतने में साबितो आता है और उस डीमन को मार देता है और गियू को बचा लेता है। उतने में ही देखने को मिलता है किसी और लड़के की भी आवाज आ जाती है, उसको बचाने के लिए सभी तो निकल पड़ता है, बाकी लोगों को सौंप कर, और गियू बेहोश हो जाता है। और जब ये उठता है तो फाइनल सिलेक्शन एग्जाम जो होता है वो खत्म हो चुका होता है। इसने सर्वाइव किया था सात दिन और एग्जाम को पास कर दिया था। इसने एक भी डीमन को मारा नहीं था, दूसरे के द्वारा सिर्फ बचाया गया था और इसी तरह ये पास हो गया था। इवन गियू जो था वो खुद ही मास्टर के सामने गया था और वहां जाके ये बोलता था कि वो वाटर हाशिरा बनने लायक है नहीं, और ये इवन खुद को वर्दी में नहीं समझता है बाकी हाशिरा के साथ खड़ा होने के। ये उन लोगों की तरह बिल्कुल भी नहीं है। नॉर्मली वहाँ पे कोई भी जगह नहीं होनी चाहिए demon slayer कॉप्स के अंदर भी मेरी, तो तू जा किसी और हाशिरा के पास उससे ट्रेनिंग ले, वही तेरे लिए बेस्ट होगा। और मेरे ऊपर वो मार्क जो है वो कभी मैनिफेस्ट हो ही नहीं सकता है। लेकिन अगर साबित होता तो शायद चीजें जो है वो चेंज हो सकती थी, इसलिए मेरे बारे में आप भूल जाओ और अपना टाइम वेस्ट करना आप खत्म बंद कर दे। और तांजिरो को समझ में आ जाता है कि जो मिस्टर न्यू है उनको ऐसा लग रहा होगा कि साबितो की जगह उनकी जान जानी चाहिए थी, और मुझे ये सारी फीलिंग ऑलरेडी पता है क्योंकि मैं भी इस फेज से ही गुजर चुका हूँ। क्योंकि तुम्हारे आसपास का जो इंसान था वो इतना ज़्यादा अच्छा था कि उसको सर्वाइव करना चाहिए था, तुम्हें नहीं। लेकिन वो इंसान मर जाता है और तुम जिंदा रहते हो तो उसका पार्ट जो होता है वो बहुत ही खराब होता है। और अगर वो तुम्हें प्रोटेक्ट कर रहा हो और प्रोटेक्ट करते करते मर जाए तो वो फीलिंग जो है वो तुम्हारी जिंदगी भर के लिए गट हो जाती है और पेनफुल रहती है हमेशा हमेशा के लिए। साबितो वही लड़का था जिसने माउंट सागिरी में तांजिरो को ट्रेन किया था। वो एक एक्सपीरियंस जो था वो बहुत ही स्ट्रेंज था क्योंकि वो जो दोनों लोग थे जिन्होंने मुझे ट्रेन किया था वो बहुत पहले ही मर चुके थे। अगर वो आज जिंदा होते तो शायद यू जैसे ही इतने बड़े होते। तांजिरो अपने आंसू पोंछता है और कह रहा होता है कितना अमेजिंग होगा साबित हो कि फाइनल सिलेक्शन में उसने सबको बचाया था, जो कि ये भी नहीं कर पाया था, इसने बस अपनी जान बचा पाया था किसी तरह। अगर साबितो अभी भी जिंदा होता तो वो एक इनक्रेडिबल स्वॉर्ड्समैन बना होता, और शायद यही रीजन होगा कि मिस्टर ग्यू को लगता है कि इनको मर जाना चाहिए था और साबितो को जिंदा रहना चाहिए। और मुझे समझ में आता है मिस्टर रेनगोकू जो थे वो इतने अमेजिंग पर्सन थे और काइंड हार्टेड थे, उन्होंने अपनी जिंदगी दाव पे लगा दी थी हमें बचाने के लिए। वो सबसे काइंडर थे और स्ट्रॉन्गर थे। और मैं भी यही विश करता था कि मिस्टर रेनगोकू को बच जाना चाहिए था और मैं मर जाता उनकी जगह तो बेटर होता, क्योंकि रेनगोकू जो थे वो मुजान को किसी दिन मार सकते थे। लेकिन इनोस्के जो होता है वो बोलता है कि रेनगोकू ने बिलीव किया था तांजिरो में और सब लोगों में, तो इन लोगों को जिंदा रहना होगा ताकि उनकी एक्सपेक्टेशन को ये लोग मेजर अप कर पाए। और इसको रियलाइज हो जाता था कि हाँ जो ये बोल रहा था वो बिल्कुल ठीक था, लेकिन इसको ये समझ में नहीं आता है कि ग्यू से अभी जाके क्या कहे। और ये इमेजिन कर ही सकता है कि ग्यू किस तरह की हार्ड ट्रेनिंग के थ्रू गया होगा, कितनी मेहनत की होगी कि वो वाटर हाशिरा बन पाया होगा। फिर ये आगे बढ़ता हुआ जाता है, ग्यू को रोकता है और कह रहा होता है कि तू पास ऑन नहीं करने वाला है सारी चीजें जो मिस्टर साबितो ने एंट्रस्ट की थी तुझे। और तुरंत ग्यू को ऐसा लगता है कि उसके चेहरे पे जोर का थप्पड़ लगा है। और तभी वो पास्ट की बात उसे याद आती है कि जब साबितो जो होता है वो कह रहा होता है कि कभी भी मरने की बात तू करना मत दोबारा, क्योंकि नेक्स्ट टाइम जब तू बातें करेगा ऐसी, हम दोनों तो अलग हो ही जाएंगे और मैं तेरा दोस्त कभी रहूंगा नहीं। तुझे याद नहीं तो अपनी बड़ी बहन की शादी कराना चाहता था और नेक्स्ट डे उसकी शादी थी जब डीमंस ने उसे खा लिया था, और वो क्या करना चाहती थी, वो तुझे प्रोटेक्ट करना चाहती थी, और इस तरह से तू बस अपनी सिस्टर की मेमोरीज को इंसल्ट कर रहा है, उसके अलावा कुछ नहीं। इसीलिए मरने की हिम्मत मत करना, चाहे जो हो जाए। ये जिंदगी जो है वो तेरी बहन के द्वारा तुझे दी गई है, तुझे उसने इंटरेस्ट किया है और पास करी है ये सारी फीलिंग्स। गियो जो होता है उसको ये दर्द फील हो रहा होता है और ये वही शॉक और पेन फील हो रहा होता है जब उसको थप्पड़ पड़ा था, और वही चीज़ अब इसको दोबारा फील होती है। उधर तांजिरो को लग रहा होता है क्या उसने कुछ गलत बोल दिया या कुछ ऐसा कह दिया, और इधर साबितो और गियो के जो कॉन्वर्सेशन है उसको इस, उसको गियो जो है पूरी तरह से भुला चुका था, लेकिन अब उसको याद आया है तो अब इस फीलिंग को वो दोबारा जाने देना नहीं चाहता है। और इसको रियलाइज होता है कि ये कितना ज़्यादा इमेच्योर था। तांजिरो जो होता है वो सोचता है कि अब मैं क्या करूं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। तो वो कहता है कि इसको चीयर अप करने के लिए क्यों ना एक कॉन्टेस्ट किया जाए। और उधर से गियू बोलने ही वाला होता है कि वो वो ट्रेनिंग ज्वाइन करेगा, लेकिन तांजिरो कहता है मिस्टर गियू क्या आप कोल्ड सोवा नूडल्स में ईटिंग कॉन्टेस्ट करोगे? और ये दोनों वहाँ चले जाते हैं और खाना शुरू कर देते हैं। और इस ट्रेनिंग के प्रोग्राम के बारे में कोचो से इसको कुछ भी सुनाई देता नहीं है और कोचो शायद कुछ टीच भी नहीं कर रही होती है, ऐसा उसको लगता है। उधर वो जो हर्षरा होती है वो अपने आप को काम डाउन करती है और ये अपने इमोशन को कंट्रोल नहीं कर पाती है। उतने में देखने को मिलता है जो इसकी अप्रेंटिस होती है वो पीछे आती है और वो जाने वाली होती है विंड हाशिरा के वहाँ ट्रेनिंग करने के लिए। फिर वो बोल रही होती है कि इसका जो ट्रेनिंग सेशन है वो स्टोन हाशिरा के बाद होगा कि नहीं होगा, तो ये बता दी है कि ये हाशिरा ट्रेनिंग में ये पार्टिसिपेट कर ही नहीं रही है। तो ये लड़की शॉक में होती है और पूछ रही होती है आखिर ऐसा क्यों है। तो वो कहने लगती है कनाओ तो मेरे पास आ, मैं तुझे कुछ बताना चाहती हूँ। और कनाओ जो है वो अपने मास्टर के साथ दोबारा ट्रेन जरूर करना चाहती है। और उसके बाद ये हाशिरा जो होती है कहती है मैं तेरे को बताना चाहती हूँ अबाउट डीमन जिसने इसकी बड़ी बहन को मारा था, और ये ये भी बताना चाहती है कि उसको ये मार कैसे सकती है उस डीमन को। और उसी के साथ खत्म हो जाता है ये वाला एपिसोड। तो बात की जाए कैसा था ये एपिसोड, तो एपिसोड जो था काफी ज्यादा मजेदार था और काफी बढ़िया था। इस वीडियो में इतने रखेंगे। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सायोनारा, जय श्री राम।